To MY INDIA MY INDIA channel में आपका स्वागत है। जैसा कि बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की क्लास को हम स्टार्ट किए थे, तो आज हम इसके आगे का वीडियो डाल रहे हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक बार लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज हम अभिक्षमता पढ़ेंगे। रही बात तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे यूपीएससी तथा तमाम प्रकार के competitive exam, ctet, super TET, ये सबको खत्म करते हुए धीरे धीरे हम और आगे आएंगे, तो बने रहिए और आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज हम अभिक्षमता को पढ़ेंगे। तो अभिक्षमता क्या होता है? एक महत्वपूर्ण पद है जिसका अर्थ किसी विशेष विषय या क्षेत्र से ज्ञान, अभिरुचि, कौशल इत्यादि विकसित करने की क्षमता से होता है। इसके बाद अभिक्षमता किसी विषय या क्षेत्र में ज्ञान हासिल करने या सीखने की अंतःशक्ति है। तो जैसे कि आप यहाँ पे बीएड कर रहे हैं, तो बीएड में बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के विषय में डिटेल जो कि जानकारी एक बार आपको हो जाने के बाद इसके विषय में और अच्छे से अच्छा जानने का प्रयास करेंगे कि कैसे क्या होता है, कैसे क्या क्या होता है। तो मतलब रिसर्च उसमें करना अपना स्टार्ट कर देंगे कि और जानेंगे कि और अच्छा लग रहा है, तो उसी को अभिक्षमता कहते हैं। तो रुचि अभिक्षमता के बाद यहाँ पे और आगे हम तो आएंगे तो किसी छात्र के अभिक्षमता की जानकारी शिक्षक आसानी से उसके भविष्य के निष्पादों के बारे में पूर्वानुमान लगा सकते हैं। इसके बाद फ्रीमैन के अनुसार उन गुणों के सहयोग जिससे कुछ विशिष्ट ज्ञान एवं संगठित अनुक्रियाओं के सेट की कौशल जैसे भाषा बोलना, गायन बना, इसके बाद यांत्रिकी करना आदि को सीखने की क्षमता का पता चलता है, अभिक्षमता कहा जाता है। उसके बाद टुकमैन के अनुसार तो क्षमताओं एवं अन्य गुणों को चाहे जन्मजात हो या अर्जित हो का एक ऐसा सहयोग जिससे व्यक्ति में सीखने की क्षमता या किसी खास क्षेत्र में निपुणता विकसित करने की क्षमता का पता चलता है, अभिक्षमता कहलाता है। इसके बाद अभिक्षमता के मापक जो है तो उसको भी हम जानेंगे। अभिक्षमता का मापक मानक परीक्षणों द्वारा किया जाता है। ऐसे परीक्षण को अभिक्षमता परीक्षण कहा जाता है। इसे दो भागों में विभाजित किया गया है। तो कौन कौन से हैं? तो पहला सामान्य अभिक्षमता परीक्षण। तो सामान्य अभिक्षमता परीक्षण वैसे परीक्षण को कहा जाता है जिसके द्वारा छात्रों के सभी विशिष्ट अभिक्षमताओं का मापन एक साथ किया जाता है। इसके लिए इस परीक्षा में बहु अभिक्षमता परीक्षण माला भी कहा जाता है। बहु अभिक्षमता परीक्षण माला विभिन्न प्रकार के, परंतु डी ए पी पी और यहाँ पे दिया हुआ जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट बैटरी सर्वाधिक बैटरी सर्वाधिक प्रचलित होती है। तो इसके बाद डी ए वी द्वारा आठवीं कक्षा के पुरुष छात्र तथा महिलाओं छात्रों की आठ तरह की अभिक्षमताओं का मापन होता है। इस प्रकार इसमें आठ अभिक्षमता परीक्षण है जो इस प्रकार है। तो एक शाब्दिक चिंतन, इसके बाद संख्यात्मक क्षमता। तो यहाँ पे हम उसके बाद नेक्स्ट पेज पे अमूर्त चिंतन को जानेंगे। उसके बाद दैहिक संबंध या यांत्रिक चिंतन, तो प्रत्या प्रत्यक्ष ज्ञात्मक गति और परिशुद्धता, तो वर्तनी भाषा उपयोग। तो यहाँ पे डीएपी पूरे विश्व में लोकप्रिय है। इसी लोकप्रियता के परिणाम स्वरूप डीएपी का हिंदी भाषा में व्यानुकूलन जो जे एस ओझा द्वारा किया गया, जो मानसायन दिल्ली द्वारा प्रकाशित हुआ। उसके जी ए डी पी द्वारा आठ अभिक्षमताओं का मापन बारह परीक्षणों द्वारा होता है। तो बारह में से आठ परीक्षण पेपर पेंसिल परीक्षण है तथा चार परीक्षण ऐसे हैं जिसके क्रियान्वयन करने के लिए उपकरण की जरूरत पड़ती है। इस प्रकार पूरी परीक्षण माला का क्रियान्वयन करने में लगभग दो घंटे तीस मिनट समय लगता है। इसके बाद जी ए टी बी द्वारा आठ अभिक्षमताओं का मापन, तो थोड़ा सा कंप्यूटर स्क्रीन बड़ा कर दें। जी ए टी बी द्वारा आठ अभिक्षमताओं का मापन को मापा जाता है। तो पहला दिया हुआ है बुद्धि, दूसरा शाब्दिक, तीसरा संख्यात्मक, चौथा दैतिक, उसके बाद लिपिक प्रत्यक्ष, उसके क्रियात्मक समन्वय, उसके बाद अंगुली निपुणता, उसके हस्त निपुणता, उसके बाद आकार प्रत्यक्षण। तो बने रहिए। और यहाँ पे बुद्धि तो इंटेलिजेंस आर जी, इसके द्वारा तीन प्रकार की अभिक्षमताएं मापी जाती है, शब्दावली, अंकगणितीय चिंतन और त्रिविमी स्पेस। तो इसके बाद शाब्दिक तो वोका वर्बल are भी, इसके समानार्थ शब्द का विलोम शब्द की शब्दावली से संबंधित ज्ञान की माप होती है। उसके बाद यहाँ पे संख्यात्मक, इसमें परिकलन, अंकगणितीय चिंतन की माप होती है। उसके बाद दैसिक, तो इसमें दिया हुआ इसके द्वारा वस्तुओं को दो विमाओं उपस्थित करके त्रिविमी प्रत्यक्षण करने की क्षमता की माप की जाती है। इसके लिपिक प्रत्यक्षरण, इसके द्वारा नामों के मिलन मिलान करने की क्षमता माप की माप होती है। इसके क्रियात्मक समन्वय, तो यहाँ पे दिया है, इसके द्वारा विभिन्न चिन्हों को कई जगह से सजाने की क्षमता का माप होता है। इसके बाद अंगुली निपुणता, तो यहाँ पे उसको भी हम जानेंगे। इसके द्वारा मशीनों के वाशर एवं रिवेट को इकट्ठा करना तथा उसे बिखेरना, पुनः इकट्ठा करने की क्षमता की माप होती है। इसके हस्त निपुणता, तो मशीन की खूंटी तथा घुंडी को घुमाने की क्षमता का मापन होता है।
इसके बाद यहाँ पे और आगे आएँगे तो बने रहिए MY INDIA चैनल के साथ। MY INDIA चैनल है आकार प्रत्यक्षरण, इसके द्वारा वस्तुओं के विभिन्न आकारों को स्पष्ट करने की क्षमता की माप होती है। उसके जी ए टी बी के नौ प्राप्तांकों को मानक प्राप्तांक, जिसका माध्य सौ तथा मानक विचलन दो होता है, के रूप में अभिव्यक्त व्यक्त किया जाता है। जी ए टी और जी ए टी बी के अलावा अन्य बहु अभिक्षमता परिमालाएँ हैं। तो इसके बाद विशिष्ट अभिक्षमता परीक्षण, तो इसको भी हम डिस्कस करेंगे। विशिष्ट अभिक्षमता परीक्षण ऐसे परीक्षण को कहा जाता है जिसके द्वारा किसी एक ही तरह की अभिक्षमता की माप की जाती है। इसे एक कारक अभिक्षमता परीक्षण भी कहा जाता है। प्रमुख परीक्षण निम्नलिखित है, तो जो है तो उसको भी हम जानेंगे। तो यहाँ पे मिनीसोटा मैकेनिकल असेंबली टेस्ट, तो यहाँ पे मिनी मिनीसोल्ट मैकेनिकल एबिलिटी टेस्ट, तो यह परीक्षण यांत्रिक अभिक्षमता को मापता है। इसे मिनीसोटा विश्वविद्यालय ने 1930 में बनाया गया था। उसके बाद S S R A mechanical aptitude test, यह परीक्षण भी यांत्रिक अभिक्षमता को मापता है। इसे परीक्षण में तीन उप परीक्षण हैं जो यांत्रिक अभिक्षमता के ही तीन विभिन्न पहलुओं को मापते हैं। उसके बाद टेस्ट इस, इस, स्क्रीहॉर्स मेजर ऑफ मुश्किल टैलेंट, तो यहाँ पे जो कि दिया हो, तो यह परीक्षण छात्रों की संगीत अभिक्षमता मापने का लगातार मापने का सबसे पहला परीक्षण है। इसके द्वारा चौथे वर्ग के छात्रों से कॉलेज के छात्र तक की संगीत अभिक्षमता का मापन होता है। इसके बाद डार्क म्यूजिकल एप्टीट्यूड टेस्ट, तो यह यह परीक्षण संगीत अभिक्षमता को दो पहलुओं संगीत स्मृति तथा लय में माप करता है और इसका प्रयोग आठ वर्ष के ऊपर के छात्रों पर किया जाता है। इसके बाद डेरो डेट्रॉइट क्लिरिकल एप्टीट्यूड टेस्ट, तो पी लिपिक अभिक्षमता मापने का यह एक प्रमुख परीक्षण है जिससे हस्तलेखन क्रियात्मक गति एवं शुद्धता, उसके साधारण अंकगणित, उसके बाद साधारण वाणिज्यिक, उसके बाद व्यापारिक पदों का ज्ञान, उसके बाद जाँच करना, अनुवर्णित क्रम से स जाना। तो यहाँ पे जनरल क्लिनिकल एप्टीट्यूड टेस्ट यह परीक्षण भी सिर्फ लिपिक अभिक्षमता को मापने का परीक्षण है। उसके बाद अंगणित समस्या तो अर्थमेटिकल प्रॉब्लम तो हिलजे वर्तनी तो इसके बाद शब्द का अर्थ वर्ड मीनिंग स्पीलिंग तो जिसे ये बोलते हैं स्प्लिनिंग, उसके बाद भा तो हिलजे वर्तनी को स्प्लिनिंग, उसके शब्द का अर्थ तो वर्ड मीनिंग, उसके बाद भाषा प्रयोग जिसके व्याकरण भी सम्मिलित हो, उसके बाद पढ़कर समझना। तो उसके बाद और नेक्स्ट पेज पे आएंगे तो बने रहिए और जल्दी ये, ये इस पेज में ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे दिया हुआ है कि इसके scientific aptitude test test for college student, तो यह परीक्षण बिहार में सरवड़ी ए पी बिहार में सर्व स्वर्गीय ए के पी सिन्हा एवं स्वर्गीय एल एन के सिन्हा द्वारा निर्मित किया गया। यह परीक्षण द्वारा कॉलेज के छात्रों की वैज्ञानिक अभिक्षमता को मापा जाता है। इसके बाद शिक्षा में अभिक्षमता परीक्षण की उपयोग तो शिक्षा के क्षेत्र में बुद्धि परीक्षण के समान अभिक्षमता परीक्षण की उपयोगिता निम्नलिखित है। तो ये अभिक्षमता परीक्षण द्वारा छात्रों की समस्याओं का साधन किया जाता है, जैसे पठन परीक्षण, उसके बाद परीक्षण का प्रयोग कर शिक्षित आसानी से इस बात की पहचान कर लेते हैं कि छात्र में तथ्यों को पढ़ने तथा उसे समझने की अभिक्षमता की कमी तथा कि छात्र में यह अभिक्षमता प्रचुर मात्रा में है। तो यहाँ पे बने रहिए MY INDIA channel के साथ, MY INDIA channel आपके साथ लगा हुआ है। तो अभिक्षमता परीक्षण का प्रयोग शिक्षकों एवं स्कूल परामर्शदाताओं द्वारा कुछ विशेष क्षेत्र जैसे कला, चिकित्सालय आदि में छात्रों को पुनर्निवेश प्रदान करने के लिए किया जाता है। उसके बाद क्षमता परीक्षण द्वारा अभिव्यक्ति का मापन करके शिक्षक उत्तम अंतःशक्ति इसे गार्ड पोटे पोटेंशियल वाले छात्रों का चयन कर लेते हैं। इसके अभिक्षमता परीक्षण के आधार पर शिक्षक भविष्य में अमुक विषयों या क्षेत्र के छात्रों में के निष्पादन के बारे में पूर्वानुमान लगाया पाते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट अगला दिया हुआ ई तो अभिक्षमता परीक्षण का प्रयोग इस प्रयोग कर शिक्षार्थी छात्रों का श्रेणीकरण कर पाते हैं तथा उसी के अनुसार उसका नियोजन करने में मदद मिलता है। उसके बाद परीक्षा उपयोगी तथ्य जो है उसको भी हम जानेंगे। तो अभी क्षमता यहाँ पे दिया हुआ कि अभिक्षमता से तात्पर्य किसी खास क्षेत्र या विषय में, विषय की, विषय में ज्ञात अभिरुचि, कौशल इत्यादि विकसित करने की अंतःशक्ति है। अभिक्षमता के मापन में दो परीक्षण सर्वाधिक महत्वपूर्ण हैं, सामान्य अभिक्षमता परीक्षण तथा विशिष्ट अभिक्षमता परीक्षण। तो सामान्य अभिक्षमता परीक्षण को बहु अभिक्षमता परीक्षण माला कहा जाता है। इनमें डी ए टी एवं जी ए टी भी सर्वाधिक प्रचलित है। विशिष्ट अभिक्षमता परीक्षणों को एकाएक अभिक्षमता परीक्षण कहा जाता है। स्मृति एवं विसरण, तो इसको भी हम जानेंगे स्मृति और विसरण क्या है। तो चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे दो पार्ट को एक ही साथ हम डालेंगे, उसके बाद नेक्स्ट पार्ट में अगला डाला जाएगा। तो स्मृति एवं विसरण, तो स्मृति एक मानसिक क्रिया है जिससे कुछ व्यक्ति कुछ बातों को भूल जाते हैं, परंतु जब उन्हीं बातों को पुनः उसके सामने दोहराया जाता है या पुनरावृत्ति हो, होती रहे तो उसे याद रखना पाठों को पुनरावृत्ति द्वारा धारण क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है कि सीखी हुई बातों को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को विस्मृति कहते हैं। जब हम कोई नई बात सीखते हैं तथा नया अनुभव ग्रहण करते हैं तो हमारे मस्तिष्क में उसका चित्र अंकित हो जाता है। हम अपनी स्मृति की सहायता से उसे अनुभव तो अपनी चेतना में पुनः लाकर उसका स्मरण कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दिया स्मृति प्राणी की वह योग्यता है जिसके द्वारा वह पूर्व में संपन्न अधिगम प्रक्रियाओं में एक सूचना एकत्रित करता है तथा विशिष्ट उत्तेजनाओं में प्रयुक्त देने में इन सूचनाओं को पुनः प्रस्तुत करता है। इसके बाद स्मृति एक मनो शारीरिक योग्यता जिसमें निम्नलिखित चार प्रक्रियाएँ सन्निहित रहती है। अधिगम, धारणा, पुनः स्मरण, पहचान। इसके सीखी हुई बातों को धारण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता विस्मरण है, अर्थात विस्मरण किसी एक प्र, प्रयास करने पर भी किसी पूर्व अनुभव की याद करने अथवा सीखे गए कार्यों को करने में असफलता से है। इसके मनोवैज्ञानिक सिगमंड फ्रायड ने कहा है कि विस्मरण वह प्रवृत्ति है जिसके द्वारा दुखद अनुभवों को स्मृति से अलग कर दिया जाता है। विस्मरण को प्रभावित करने वाले कारक इस प्रकार है। पहला समय अंतराल, दूसरा अधिगम मात्रा, उसके बाद तीसरा पाठ्य वस्तु की सामर्थ्य, चौथा स्मरण की इच्छा, उसके बाद अधिगम वातावरण, छठवां मानसिक स्थिति, उसके बाद अभिप्रेरणा, उसके सीखने की विधि, उसके मादक द्रव्यों का सेवन। उसके बाद स्मृति एक मानसिक प्रक्रिया है जिसमें इसमें व्यक्ति धारण की गई वस्तुओं को पुनः स्मरण करके चेतना में लाकर उसका उपयोग करना है। स्मृति एक क्षमता है जिसके सहारे उद्देश्यपूर्ण कार्य किए जाते हैं तथा मनुष्य न केवल विवेकशील चिंतन करता है, अपितु प्रभावशाली ढंग से समायोजन भी करता है। उसके बाद दिया है वुडवर्थ के अनुसार पूर्व से सीखे गए ज्ञान का प्रत्यक्ष उपयोग ही स्मृति। स्मृति एक सामान्य पद है जिससे तात्पर्य पूर्व अनुभूतियों को मस्तिष्क में इकट्ठा कर रखने की क्षमता से होता है। मनोवैज्ञानिक ने स्मृति के दो पक्ष बताए हैं। तो पहला नेक्स्ट पेज पे आएँगे, एक धनात्मक पक्ष और एक ऋणात्मक पक्ष। तो धनात्मक पक्ष में क्या आता है, इसका तात्पर्य पूर्व अनुभूति को याद रखने से होता है, अतः यह स्मरण की प्रक्रिया। इसके ऋणात्मक पक्ष, इसका तात्पर्य अनुभूति को याद रखने में असमर्थ से है, यह पक्ष विस्मरण की प्रक्रिया। इसके मनोवैज्ञानिकों ने स्मृति के तीन या अवस्था बताए हैं। तो कौन कौन सी वो तीन है? तो यहाँ पे संकेतन, संचय, पुनः प्राप्ति। तो यहाँ पे संकेतन की किसी सूचना या बाह्य उत्तेजना का प्रत्यक्षण कर व्यक्ति उसे एक निश्चित रूप या संकेत के रूप में तंत्रिका तंत्र में ग्रहण करता है। उसके संचय, संचय में शारीरिक सूचनाओं एवं उत्तेजनाओं को कुछ समय के लिए संचित रखा जाता है। इसके पुनः प्राप्ति, इसमें संचित कर रखे गए सांकेतिक सूचनाओं का प्रत्याहन कर उसका उपयोग किया जाता है। उसके बाद स्मृति के प्रकार, तो टाइप्स ऑफ मेमोरी। तो मनोवैज्ञानिकों ने स्मृति के कई प्रकार बताया। तो कम समय को कसौटी, तो मानक मनोवैज्ञानिकों ने स्मृति के निम्नलिखित चार प्रकार बताए। एक संवेदी स्मृति, दूसरा लघु अवधि स्मृति, उसके चलन स्मृति, उसके दीर्घ अवधि स्मृति। तो संवेदी स्मृति संवेदी स्मृति वैसी स्मृति संचय को कहा जाता है जिसमें सूचनाओं को सामान्यतः एक सेकंड या उससे कम अवधि के लिए व्यक्ति रख पाता है। इस स्मृति से प्राप्त सूचनाओं को उसके मौलिक रूप में अर्थात उसके बिना किसी तरह के फेर बदल किए ही रखा जाता है। उसके बाद संवेदी स्मृति दो प्रकार, दो तरह के हो, की होती है। इसके जिसमें से प्रतिमा संबंधी स्मृति, इसके बाद प्रतिध्वनिक स्मृति। तो प्रतिमा संबंधी स्मृति व्यक्ति देखी गई वस्तुओं या व्यक्तियों के बारे में एक सेकेंड तक एक दृष्टि चिन्ह रख पाता है। उसके बाद प्रतिध्वनि स्मृति व्यक्ति किसी सुनी हुई आवाज़, उद्दीपन या श्रवण चिन्ह अपने मन में एक सेकेंड से थोड़ा समय अधिक रख पाता है। तो जैसे ये सुन रहे हैं तो एक सेकंड से या एक सेकंड से थोड़ा सा अधिक समय तक अपने दिमाग में आप रख पाएँगे। तो ये साइकोलॉजिकल है, यही सब बताया जा रहा है, कुछ है नहीं। तो उसके बाद लघु अवधि स्मृति, इसमें विलियम जोन्स के प्राथमिक स्मृति भी कहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा देखिए हम्म प्राथमिक स्मृति इसमें कहा है एस टी एम के विषय की घटना अधिक से अधिक बीस से तीस सेकेंड तक धारित कर के रखा जाता है तथा इसमें सीखने की मात्रा कम होती है। इसके चलन स्मृति इसका प्रतिपादन बेडेल द्वारा किया गया। इस स्मृति में सूचनाओं की संचय क्षमता तथा सूचनाओं को संशोधित करने की क्षमता दो ही सम्मिलित होती है। इसके बाद दीर्घ अवधि स्मृति, तो यहाँ पे विलियम जोन्स ने स्मृति यहाँ पे secondary memory R S M B का इस तरह की स्मृति में व्यक्ति किसी पाठ, घटना आदि को कम से कम तीस सेकेंड तक याद किए रहता है और किसी पाठ, घटना आदि कम से कम तीस या और अधिक से अधिक कितने दिनों तक याद किए इसकी कोई सीमा नहीं है। इसके बाद वर्टलेट तो तथा स्क्वायर ने दीर्घकालीन स्मृति को उसके अंत विषयों के आधार पर दो सामान्य वर्गों में बांटा। तो एक घोषणात्मक स्मृति तथा अघोषणात्मक स्मृति। इसके बाद नेक्स्ट पेज पे है तो थोड़ा सा आगे आएँगे। तो चैनल को ना सब्सक्राइब किया, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो उसके बाद यहाँ पे दिया है कि स्मृति अवघोषणात्मक स्मृति घटनाओं तथा अनुभूति के स्वरूप के आधार पर टूलविंग ने दीर्घ अवधि स्मृति को निम्नलिखित दो भागों में बांटा है। तो कौन कौन? एक प्रासंगिक स्मृति तथा अर्थगत स्मृति। तो स्वरूप स्मरण का स्वरूप, स्मरण से तात्पर्य पूर्व सीखे गए विषयों या पाठों को चेतना में लाने से होता। स्मरण की प्रक्रिया एक जटिल प्रक्रिया होती है जिसमें चार तरह की उपक्रियाएँ सम्मिलित होती हैं। तो पहला दिया हुआ सीखना, तो सीखना स्मरण की पहली सीढ़ी है। जब तक विद्यार्थी किसी पाठ या पाठ को सीखते नहीं, उसे स्मरण रखने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता। सीखे हुए विषयों को स्मृति चिन्हों के रूप में फिर शिक्षार्थी उसे धारण कर धारण कर धारण कर रहते हैं। वह धारण जितना लंबा एवं मजबूत होता है, स्मरण उतना ही तीक्ष्ण होता है। फिर प्रत्यायन करके शिक्षार्थी धारण की जाँच कर लेते हैं। इसके बाद स्मरण की प्रक्रिया स्पष्ट एक जटिल प्रक्रिया है, क्योंकि इसे कई उपक्रियाओं में सम्मिलित होती है। इसके इसके विशिष्ट स्वरूप की व्याख्या करने के लिए मनोवैज्ञानिक ने दो तरह की धारणा प्रचलित है। तो यहाँ पे स्मरण का पुनः पुनरुत्पाद होता है। तो यहाँ पे दिए इस विचार धारा के समर्थक ई वी गहास हैं। इनके अनुसार स्मरण एक पुनरुत्पादन मानसिक प्रक्रिया, अर्थात शिक्षार्थी को जो भी सीख जो भी सीखते हैं उसके बाद में बा ठीक उसी रूप में बिना किसी हेर फेर फेर किए वह प्रयाण करने में समर्थ होते हैं। उसके बाद बी दिया हुआ है, स्मरण का स्वरूप रचनात्मक होता है। यह विचारधारा इंगिहास इम्बिहास की विचारधारा के विपरीत था। इसका प्रतिपादन एक अंग्रेज मनोवैज्ञानिक जिसका नाम वाल्टरलेट था ने अपने प्रसिद्ध पुस्तक रिमेम्बरिंग में किया। उसके बाद बोटलेट ने कहानी संबंधी प्रयोग तथा चित्र आलेखन संबंधी प्रयोग के आधार पर स्पष्ट किया कि स्मरण एक पुनः रचनात्मक मानसिक प्रक्रिया, अर्थात किसी सीखी हुई सामग्री का प्रत्यायन शिक्षार्थी हूबहू ठीक उसी रूप में नहीं करते, बल्कि उसे कुछ परिवर्तन करते हैं, कुछ नई सामग्री को प्रत्याहन करते समय अपनी तरह से जोड़ देते हैं तथा पुरानी सीखी हुई गई सामग्री में से कुछ सामग्री को हटा देते। इस प्रकार प्रत्यायन करते समय सीखी गई सामग्री नगरी की तरह से पुनर्निर्माण एक पुनः रचना की जाती है। इसके बाद धारण दिया हुआ है, तो धारण विद्यार्थी द्वारा सीखे हुए विषयों को इस स्मृति चिन्ह के रूप में लाने की प्रक्रिया धारण एक प्र, धारण की प्रक्रिया बहुत ही कारकों द्वारा प्रभावित होती है। मनोवैज्ञानिकों ने इन कारकों को निम्नलिखित दो भागों में बांटा है।
तो बने रहिए MY INDIA channel के साथ। MY INDIA channel आपके साथ लगा हुआ है, कुछ करना नहीं, वीडियो को दो बार तीन बार देख लेंगे और सब चीज़ें सही से हो जाएंगी। और ज़्यादा ज़्यादा प्रयास रहता है कि अच्छे से अच्छे वीडियो को हम डालें। तो यहाँ पे धारण करने वाले विद्यार्थियों की विशेषताएं, तो जब विद्यार्थी किसी पाठ को सीख कर उसे धारण करने की कोशिश करता है तो कुछ अपनी विशेषताएं होती जो धारण की प्रक्रिया को प्रभावित करती है। यह विशेषताएं निम्नलिखित है: शिक्षार्थी की आयु, शिक्षार्थी की बुद्धि, शिक्षार्थियों की परिकलन, सांवेगिक स्थिति, अभिरुचि एवं अभिक्षमता। उसके बाद सीखे गए पाठों से संबंधित कारक, धारण कुछ वैसे कारक का भी प्रभावित होता है, तो जो कि दिया है, जो सीखे गए पाठ से संबंधित होते हैं, ऐसे प्रमुख कारक निम्नलिखित हैं। तो सीखने की विधि, सीखे गए विषयों का स्वरूप, उसके सीखने की मात्रा, विषयों की लंबाई। तो यहाँ पे धारण की जांच की विधियाँ, तो यहाँ पे पहला मेथड ऑफ टेस्टिंग रिटेंशन, तो उसके बाद प्रत्यायन विधि, तो इसमें पुनरुत्पादन विधि भी कहा जाता है। इस विधि में धारण की जांच प्रत्यायन करके भी करके की जाती है। पूर्व सीखे गए विषय या पाठ को व्यक्ति अपने सामने से हटा देते तथा उसकी अनुपस्थिति में ही उसे बोलकर या लिखकर उसका प्रत्यायन करता है। उसके बाद प्रत्यभिज्ञान विधि, तो इस विधि में मूल पाठ या विषय को उससे मिलते जुलते समय या विषयों के साथ मिलकर व्यक्ति के सामने उपस्थित किया जाता है और व्यक्ति को पूरी तरह पूर्व सीखे गए विषयों की पहचान करनी होती है। इसके बाद पुनः पुनः सीख सीखना विधि, तो यहाँ पे री लर्निंग मेथड, तो इस विधि ई का प्रतिपादन एम बी हास ने किया था। इसे बचत निधि भी कहा जाता है। इस विधि में पाठ या एकांशों को शिक्षार्थियों एक निश्चित कसौटी तक सीख लेते हैं। इसके कुछ दिन या कुछ घंटे बीतने के बाद शिक्षार्थी उसी पाठों या विषयों को उसी कसौटी कसौटी तक पुनः सीखना करता है। धारण की जांच शिक्षार्थी द्वारा पुनः सीखने में ला लगे प्रयास या समय की या त्रुटि के आधार पर की जाती है। उसके बाद पुनर्निर्माण, तो इसको भी हम जानेंगे। तो रिकॉन्स्टिट्यू कंस्ट्रक्शन मेथड, तो यहाँ पे यहाँ पे इस विधि में पुनः सीखे गए पाठ या विषय को कुछ समय अंतराल के बाद व्यक्ति के सामने एक यादृच्छिक क्रम को उलट पुलट कर प्रस्तुत किया गया। व्यक्ति को इस एकांशों को फिर उसी क्रम में पुनर्निर्माण या पुनर्व्यवस्था करने को कहा जाता है जिस क्रम में उसे एक एकांश को सीखा था। इस विधि की में धारण की जांच पूर्व क्रम में पुनर्व्यवस्थित किए गए एकांशों की संख्या से की जाती है। इसके बाद रिकाल तो प्रत्याहन तो रिकाल तो प्रत्याहन एक ऐसी मानसिक प्रक्रिया जिसके द्वारा हम अपनी पूर्व अनुभूति को उसकी अनुभूतियों में चेतना में लाते हैं। जैसे हम किसी किताब को एक किताब से एक कविता सीखते हैं, फिर किताब बंद करके उस कविता को बोलने या लिखकर पुनरुत्पाद करते हैं तो यह प्रत्याहन का उदाहरण होगा। तो नेक्स्ट पेज पे आएँगे तो बने रहिए MY INDIA चैनल के साथ। MY INDIA चैनल आपके साथ लगा हुआ है, कुछ करना नहीं, वीडियो को दो बार तीन बार देख लीजिएगा, आपको समझ में आएगा। उसके बाद प्रतिभिज्ञान तो प्रतिभिज्ञान एक ऐसी मानसिक क्रिया है जिसके द्वारा विद्यार्थी पूर्व सीखे गए पदों को सदृश तथा नए पदों के साथ मिलकर उपस्थित कर के उसे अलग करता है। जैसे मान लीजिए लिया जाए कि एक विद्यार्थी को पंद्रह शहरों के नाम की सूची याद करानी, उसके बाद बीस अन्य शहरों के नाम मिलकर उसे पहचान करने को दे दिए जाते हैं कि पहले सीखे गए शहरों के नाम पर सही टीका लगाएँ। यह प्रक्रिया प्रतिभिज्ञान का उदाहरण होगा। उसके बाद विस्मरण तो फॉरगेटिंग तो विस्मरण स्मृति का एक नकारात्मक या ऋणात्मक पक्ष है। जब विद्यार्थी पूर्व सीखे गए अनुभवों को किसी कारण खो देते हैं तो उसे विस्मरण की संज्ञा दी जाती है। विस्मरण के स्वरूप के बारे में मनोवैज्ञानिकों के बीच बीच दो तरह की परस्पर विरोधी विचारधाराएं हैं। तो यहाँ पे ए तो विस्मरण एक निष्क्रिय मानसिक प्रक्रिया है। इस विचार को समर्थक इबिंगहास है। इसके अनुसार विस्मरण समय बीतने के साथ साथ निष्क्रिय ढंग से अपने आप आप होता जाता है। है उन्होंने विस्मरण का एक प्रयोगात्मक अध्ययन किया जिसमें उन्होंने निरर्थक पदों की कई सूची को स्वयं सिखाया तथा उसके धारण की जांच भिन्न भिन्न समय अंतरालों पर किया। इस प्रयोग के परिणाम में उन्होंने पाया कि सीखने के बाद जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे निष्क्रियता के निष्क्रिय रूप में मानसिक।
में थने स्मृति चिन्ह अपने आप ही शिक्षण एवं कमज़ोर पड़ते गए और विस्मरण की मात्रा भी बढ़ती गई। उसके बाद समय बीतने के साथ साथ विस्मरण की मात्रा तथा दर में हुए परिवर्तन को ई वी घास ने एक विषय वक्र द्वारा दिखाया, जिसे विस्मरण वक्र या ई विंग हास वक्र कहा जाता है। इसके बाद विस्मरण एक सक्रिय मानसिक प्रक्रिया है। जेनकिंस तथा डैलेनवैक मूलर एवं फीजलेकर फ्रायड मेंटल एवं इरविन ने अपने अपने प्रयोगों में स्पष्ट रूप से पाया कि विस्मरण निष्क्रिय रूप से समय बीतने के साथ ही अपने आप नहीं होता, बल्कि उसे बीते हुए समय में जब व्यक्ति सक्रिय होकर किसी पाठ को सीखता है तो इस, इसे विस्मरण होता है। तो विस्मरण के कारण तो उसको भी हम जानेंगे। और चैनल ना सब्सक्राइब किए चैनल सब्सक्राइब कर लिए, प्रॉपर आप फ़ायदा यहाँ से आपको निश्चित ही मिलेगा और इस कोचिंग उस कोचिंग भटकना नहीं पड़ेगा। तो इसके बाद विद्यार्थियों से संबंधित कारण विस्मरण के कुछ ऐसे कारक है जो स्वयं शिक्षार्थियों से संबंधित होते हैं और विस्मरण की मात्रा को प्रभावित करते हैं। यह कारक निम्नलिखित शिक्षार्थी का स्वास्थ्य, मानसिक वृत्ति, संवेगिक कारक, उसे अभिप्रेरणात्मक कारक। रख तो यहाँ पे जो दिया हुआ है तो और आएँगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फ़ायदा निश्चित ही होगा। इसका सीखने से संबंधित कारक किसी भी विषय में विस्मरण का पत्र तब उठता है जब कभी उसे सीख सीखा गया हो। अतः किसी विषय को सीखने से संबंधित कारक द्वारा विस्मरण की मात्रा प्रभावित होती है। ऐसे कारक निम्नलिखित है। सीखे जाने वाले विषय का स्वरूप, सीखने की मात्रा, सीखे गए विषयों की लंबाई, सीखने की विधि। तो धारण अंतराल से संबंधित कारक विस्मरण के कुछ ऐसे कारक जो धारण अवधि में होने वाले कारकों से संबंधित किसी विषय की सीखने तथा उसे धारण की जाँच करने के अंतराल को धारण अवधि कहा जाता है। इस धारण अवधि से संबंधित दो प्रमुख कारक है। तो यहाँ पे पृष्ठोमुख या पूर्व लक्षी प्रावरोध, उसके बाद अग्र लक्षी प्रावरोध। तो विस्मरण के सिद्धांत, तो यहाँ पे तो विस्मरण की व्याख्या के लिए मनोवैज्ञानिकों ने कई सिद्धांत का प्रतिपादन किया। शिक्षा की दृष्टि से निम्नलिखित सिद्धांत अत्यधिक महत्वपूर्ण। हाथ सिद्धांत, इसे अनुप्रयोग सिद्धांत कहा जाता है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन इविंग हास ने किया था। इस सिद्धांत का मूल तथ्य यह है कि सीखने के बाद जैसे जैसे समय बीतता जाता है, स्मृति चिन्हों का हाथ अपने आप होता चला जाता है। इस ह्रास का मूल कारक बीते हुए समय अंतराल में सीखे गए पाठ या विषयों का अनुप्रयोग अर्थात उसका नहीं दोहराया जाता है। जाना है, दोहरा नहीं जाना है। इसका इसका समर्थक थार्नडाइक ने भी अपने अध्ययनों से किया था। इसके इस सिद्धांत का शैक्षिक आशय यह है कि शिक्षकों को किसी पाठ्य विषय या पुनर्शिक्षण अक्सर करते रहना चाहिए ताकि वे स्वयं स्वयं ना भूले तथा छात्रों को भी उन्हें समय समय पर सीखे गए विषयों का पुनरीक्षण करने की प्रेरणा देनी चाहिए ताकि वे भी सीखे गए विषयों या पाठों को भूल न जाएँ। तो उसके बाद यहाँ पे बाधक या हस्तक्षेप सिद्धांत, तो यहाँ पे इस सिद्धांत को व्यवहारवादियों का सिद्धांत भी कहा जाता है। बाधक सिद्धांत के अनुसार जब किसी पूर्व सीखी गई अनुक्रियाओं या विषयों का प्रत्याहन किया जाता है तो उस समय उन सभी अनुक्रियाओं या विषयों जिसे छात्र मौलिक विषय के पहले के एवं बाद में सीखे चुके होते हैं, उसे उत्पन्न स्मृति चिन्ह आपस में अंतःक्रिया करते अतः अंतःक्रिया के दो परिणाम होते हैं, एक सरलीकृत प्रभाव तथा बाधक प्रभाव। इसको विस्मरण इसी बाधक प्रभाव का परिणाम होता है। तो यहाँ पे शिक्षा की दृष्टि से यह सिद्धांत महत्वपूर्ण निम्नलिखित दो कारकों से है। तो यह सिद्धांत संकेत देते हैं कि जब शिक्षक छात्रों को नया पाठ पढ़ावें तथा नया विषय पढ़ावें तो उन्हें इस नए विषय या पाठ को इतना स्पष्ट रूप से छात्रों के सामने रखना चाहिए कि पुराने पाठ या पढ़ाए गए, सीखे गए पाठों से उसकी विभिन्नता एक समानता स्पष्ट हो जाए। तो बी नेक्स्ट पेज पे आएँगे। बी जब छात्र किसी पाठ या विषय को आंशिक रूप से सीखते हैं तो इसका धारण प्रभाव दूसरे विषय या पाठ को पुनः या अंशतः सीखने में अधिक होता है। उसके बाद अतः ऐसे छात्र का विषय में भी बाधक प्रभाव यानी विस्मरण को कम करने के लिए शिक्षकों को प्रभाव कि वे छात्रों के किसी विषय या विषय का अधिक सीखना कराए ताकि उसका विस्मरण कम से कम हो। तो संज्ञानात्मक सिद्धांत तो कॉग्निटिव थियरी इस सिद्धांत के प्रति संज्ञानात्मक सिद्धांतों जैसे कोहल, क्राफा, लेविंग, उसूबेल आदि द्वारा किया गया है। उसके रीली के अनुसार इस सिद्धांत का शैक्षिक आशय यह है कि शिक्षकों को चाहिए कि वे जब भी छात्र को नया पाठ या विषय पढ़ावें तो वे उसका संबंध पहले पढ़ाए गए पाठों या विषयों से ठीक ढंग से पहले बता दे ताकि छात्र मूल पाठ या विषय का पुनर्संगठन कर पुनर्संगठन इस ढंग से करे कि उसमें कम से कम विकृति आए ताकि उसका स्मरण भी कम से कम हो। उसके बाद अभिप्रेरणा सिद्धांत, तो इस सिद्धांत का प्रतिपादन साइमंड फ्रायड द्वारा किए गए प्रेक्षणों एवं उसके व्यक्तिगत अनुभवों के आधार पर किया गया। फ्रायड ने इस सिद्धांत को स्पष्ट किया कि भूलने की हमारी इच्छा की प्रधानता होती है, है। इसके बाद शिक्षा के दृष्टि में शिक्षकों को चाहिए कि वे छात्रों को पहले वैसे पढ़ाए जो अभिप्रेरणा रूप में दिलचस्प एवं मनोरंजक हो। इससे छात्रों को सीखने के साथ ही अभिरुचि एवं रुझान उत्पन्न होगी और वे विषय को जल्द नहीं भूलेंगे। इसके मेटा तो थोड़ा सा कट गया, तो मेटा संज्ञान, तो मेटा संज्ञान को भी हम जानेंगे। तो मेटा संज्ञान पद के उद्भव का श्रेय जॉन फ्लेवेल को जाता है। उन्होंने संज्ञान विकास के संदर्भ में मेटा संज्ञान का विशेष रूप से अध्ययन किया है। मेटा संज्ञान से तात्पर्य संज्ञानात्मक परिघटनाओं के बारे में संज्ञान से होता है। शोधकर्ताओं के अनुसार संज्ञान के कई पहलुओं में मेटा पद के साथ जोड़ा जा सकता है, जैसे मोटा भाषा, मोटा बोध, मेटा, जैसे मेटा भाषा, मेटा बोध, मेटा स्मृति इत्यादि। तो बने रहिए MY INDIA चैनल के साथ। MY INDIA चैनल आपके साथ लगा हुआ है, कुछ करना नहीं, वीडियो को दो बार तीन बार रिकॉल करके देख लीजिएगा और इस कोचिंग उस कोचिंग नहीं भटकना पड़ेगा। निश्चित ही यहाँ से आपको सब हो जाएगी। एक भी प्रॉब्लम उसके बाद कहिएगा कि नहीं हो रहा है तब आप हमसे मिलिएगा। तो बने रहिए और धीरे धीरे MY INDIA चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। इसके मनोवैज्ञानिकों ने मेटा संज्ञान ने मेटा स्मृति पर सर्वाधिक बल डाला। मेटा स्मृति से तात्पर्य स्मृति के बारे में ज्ञान से होता है। छात्र यह समझते हैं कि उनकी स्मृति किस तरह से काम करती है तथा वे स्मृति के अन्य पहलुओं का भी ज्ञान प्राप्त करते हैं। उसके यहाँ पे प्रोबी, उसके बाद क्वेश्चन, उसके बाद आर से रीड, इसके बाद एस से सेल्फ रिएक्शन, इसके बाद टी से टेस्ट। तो इस विधि तो P Q R S T विधि, P Q R S T विधि, तो इस विधि का प्रतिपादन थॉमस ए तथा रॉबिन्सन के विचार के आधार पर किया गया। इस विधि का मूल उद्देश्य पाठ्य पुस्तक के सामग्री के छात्रों द्वारा अध्ययन करने तथा स्मरण करने की क्षमता को बढ़ाना है। इस विधि का नामकरण इसकी पांच अवस्थाओं के तो।
स्मरण इस विधि का नामांकन पाँच अवस्थाओं के प्रथम अक्षरों को मिलाकर किया गया। तो पी पी से प्रीव्यू, क्यू से क्वेश्चन, are से रीड, एस से सेल्फ रिएक्शन, टी से टेस्ट। तो नेक्स्ट पेज पे आएँगे और चैनल को ना सब्सक्राइब किए हो तो MY INDIA channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और निश्चित ही आपको यहाँ से कुछ न कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा। तो कुछ क्या बहुत ज़्यादा आपको लगभग सब हो जाएगा। तो यहाँ पे अच्छी स्मृति के लक्षण, तो यहाँ पे जो कि अच्छी स्मृति के लक्षण क्या, तो same symptoms of good memory, तो SIM symptoms of good memory. तो शिक्षा मनोवैज्ञानिकों ने अच्छी स्मृति की कुछ विशेषताओं का वर्णन किया जो इस प्रकार तीव्रता, उसके बाद यथार्थता, उसके सीखे गए विषयों को लंबे समय तक धारण करना, उसके सही सामग्री का सही समय पर प्रत्यायन, उसके किसी विषय या वस्तु को सूझ द्वारा या समझ कर सीखना, उसे अधिक मात्रा में धारण करना। उसके बाद परीक्षा उपयोगी तथ्य जो है उसको भी हम जानेंगे, तो जो कि एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो स्मृति एक सामान्य पक्ष है जी, इसे तात्पर्य पूर्व अनुभूति को मस्तिष्क में इकट्ठा कर रखने की क्षमता से है। स्मृति की तीन अवस्थाएँ या तत्व संकेतन, संचय तथा पुनः प्राप्ति। इसके बाद स्मरण के स्वरूप के बारे में कुछ वैज्ञानिकों का मत है कि ये एक पुनरुत्पादन मानसिक प्रक्रिया तथा कुछ लोगों का मत है कि यह एक रचनात्मक प्रक्रिया धारण को प्रभावित करने वाले कई कारक है, जिसमें कुछ कारक शिक्षार्थियों से संबंधित तथा कुछ कारक सीखे गए पाठ्य से संबंधित। मनोवैज्ञानिकों को ने धारण की जांच की चार विधियों का वर्णन किया। एक प्रत्यायन विधि, इसके प्रत्यभिज्ञान विधि, इसके पुनः सीखने खना विधि, इसके पुनर्निर्माण विधि। इस विधि में प्रत्यायन विधि सबसे लोकप्रिय। मेटा संज्ञान को उन्नत बनाना शिक्षार्थियों के लिए एक उत्तम शिक्षण रणनीति, उसके इसमें उत्तम सूचना संसाधन मॉडल की भूमिका सबसे ज़्यादा सामर्थ्य है। स्मृति पर संस्कृति एवं लिंग का सार्थक प्रभाव पड़ता है। तो बने रहिए MY INDIA channel के साथ। MY INDIA channel आपके साथ लगा है, कुछ करना नहीं, वीडियो को दो बार तीन बार देख लीजिएगा और निश्चित ही आपको यहाँ से कुछ ना कुछ फ़ायदा, कुछ क्या फ़ायदा हो जाएगा। तो इसके बाद शारीरिक विकास एवं क्रियात्मक विकास, तो विकास एवं मानसिक विकास। तो शारीरिक विकास से तात्पर्य बालकों की उम्र के अनुसार आकार, शारीरिक अनुपात, हड्डियों, मांसपेशियों, दांत तथा तंत्रिका में समुचित विकास से होता है। बालकों के शारीरिक विकास एक समय गति में हमेशा नहीं होता, कभी यह तेज़ी से होता है तो कभी मंद गति से होता है। उसके मेरेडिथ तथा टेन्नर के अनुसार शारीरिक विकास की चार विभिन्न अवस्थाएँ, जिसमें दो में शारीरिक विकास की गति मंद होती है और दो में शारीरिक विकास की गति तीव्र होती है। तो पूर्व प्रसूतिकाल तथा जन्म के प्रथम छः महीनों में शारीरिक विकास की गति काफ़ी तीव्र होती है। जन्म से सात आठ महीने के बाद की शारीरिक विकास की गति मंद पड़ने लगती है और एक समान गति से लगभग बारह वर्ष तक चलती रहती है। बारह से पंद्रह अब्लिक सोलह वर्ष तक की उम्र के शारीरिक विकास की एक बार फिर तीव्र हो जाती है। तो विकास की गति एक बार फिर तीव्र हो जाती है। तो इस मनोवैज्ञानिकों ने तारुण्य विकास लहर कहा। इसके बाद पूर्व परिपक्वता की प्राप्ति तक बालकों के शारीरिक विकास की गति में मंदता आ जाती है। इस अवस्था में उनका शारीरिक विकास जितना ऊंचाई तक पहुँच जाता है वह बुढ़ापे तक बना रहता है, सिर्फ वजन घटता बढ़ता रहता है। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा और तो थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा, थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है कंप्यूटर स्क्रीन पे, तो कोई बात नहीं। तो हारलाक के अनुसार एक क्रमिक एवं संगत परिवर्तन के उत्तरोक्त श्रृंखला को विकास कहा जाता है, अर्थात विकास के गुणात्मक परिवर्तन एवं परिणात्मक परिवर्तन दोनों सम्मिलित रहते हैं। शरीर के अंग के आकार एवं संरचना में परिवर्तन परिणात्मक परिवर्तन के उदाहरण। इसके गैसेल के अनुसार परिपक्वता का तात्पर्य बालकों में होने वाली उन शारीरिक क्रियाओं से होता है जो स्वयं तथा आनुवंशिक रूप से निर्धारित तथ्यों द्वारा निर्देशित होते हैं। उसके बाद गैसेल के तो यहाँ पे गैसेल के अनुसार बालकों में होने वाले सभी फिलोजेनेटिक क्रियाएं परिपक्वता पर आधारित होती है। फिलोजेनेटिक क्रियाओं का तात्पर्य वैसी क्रियाओं से होता है जो सभी प्रजातियों के बच्चों में पाए जाने वाली पाई जाती है, जैसे छोटे शिशुओं द्वारा सकरना या सीखना, घुटने के बल चलना, बैठना, चलना इत्यादि। तो बने रहिए MY INDIA चैनल के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो आप तक पहुंच जाए और बने रहिए। तो उसके बाद फिलोजेनेटिक क्रियाओं के प्रशिक्षण में बहुत कम लाभ होता है। विकास का संबंध सभी तरह के शारीरिक परिणात्मक तथा तथा गुणात्मक परिवर्तन से होता है, परंतु परिपक्वता का संबंध बालकों में आनुवंशिकता के प्राप्त अंत शक्तियों की खुली अभिव्यक्ति से होता है। जो शारीरिक विकास की अवस्था है तो मनोवैज्ञानिकों शारीरिक विकास के दस अवस्थाओं में बांटा है। तो पहला पूर्व प्रस्तुति काल, तो यहाँ पे प यहाँ पे इस अवस्था या अवस्था गर्भधारण से प्रारंभ होकर जन्म तक की होती है। इसको शैशवावस्था इनफेंसी, तो यह अवस्था जन्म से जन्म से प्रथम से दस से चौदह दिन की होती है। इसको बचपन इसे बेबीहुड को बोलते हैं, कितना जगह चाइल्डहुड देता है, तो बचपना होता है बेबीहुड। तो यह अवस्था दो सप्ताह से प्रारंभ होती है। उसके बाल्यावस्था, तो यह अवस्था दो से प्रारंभ होकर बारह वर्ष तक की होती है। मनोवैज्ञानिकों ने इसे दो भागों में बांटा है, एक प्रारंभिक बाल्यावस्था और एक उत्तम बाल्यावस्था। तो प्रारंभिक बाल्यावस्था तो ईयरली, तो E A R L E early childhood, यह अवस्था दो वर्ष से प्रारंभ होकर छः वर्ष तक की होती है। इसे शिक्षकों द्वारा प्राक स्कूल अवस्था, प्री स्कूल एज या प्राक्टोल अवस्था, तो प्री गेम एन एंज स्टेज, तो प्री गेंज स्टेज तो भी कहा जाता है। इस अवस्था में बालकों में महत्वपूर्ण शारीरिक विकास, फिजिकल डेवलपमेंट तथा भाषा विकास, लैंग्वेज डेवलपमेंट, प्रत्यक्षात्मक एवं संग यहाँ पे दिया संज्ञानात्मक विकास, अस, अस बौद्धिक विकास, सामाजिक विकास, तो जिसे सोशल डेवलपमेंट कहते हैं, तथा सांवेगिक विकास, इमोटिनल डेवलपमेंट, इमोटिनल डेवलपमेंट होता है। तो इसके बाद सोशल जो होता है तो सांवेगिक, तो ये सब तो बने रहिए MY INDIA चैनल के साथ। MY INDIA चैनल आपके साथ लगा हुआ, कुछ करना नहीं, दो बार तीन बार वीडियो को देख लीजिएगा, उससे प्रॉपर आप ही को फ़ायदा होगा। और यहाँ पे छः वर्ष की उम्र के उम्र बालकों के शारीरिक औसत वजन पचास पाउंड तथा ऊंचाई लगभग पैंतालीस इंच के बराबर हो तो बालकों के शारीरिक गठन में भी अंतर होने लगता है। कुछ बालकों का शारीरिक गठन मोटा होता है, यानी वे एंडोमार्फिक होते हैं। उसके बाद कुछ का शारीरिक गठन हष्ट पुष्ट होता है, अर्थात मेसोमार्फिक गठन के होते हैं। कुछ का शारीरिक गठन दुबला पतला होता है, अर्थात वे एक्टोमार्फिक गठन के होते हैं। उसके बाद उत्तर बाल्यावस्था, तो लेट चाइल्डहुड, यह अवस्था छः वर्ष से प्रारंभ होकर बालिकाओं में दस वर्ष की उम्र तक तथा बालकों में छः वर्ष से प्रारंभ होकर बारह वर्ष की उम्र तक होती। इस अवस्था में बालक बालिकाओं में यौन परिपक्वता आ जाता है। इसके बाद इस अवस्था में माता पिता, शिक्षकों तथा मनोवैज्ञानिकों द्वारा बालकों के कार्यों के आधार पर भिन्न विभिन्न नाम दिए हैं। तो माता पिता द्वारा इस अवस्था में उत्पादित उत्पाती अवस्था कहा गया है, क्योंकि अक्सर बालक अपने माता पिता के बारे में न मानकर अपने साथियों के बारे में अधिक मानते हैं। तो नेक्स्ट पेज पे आएँगे और चैनल को ना सब्सक्राइब किए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसे प्रॉपर फ़ायदा आप ही को होगा। तो यहाँ पे शिक्षकों ने इस अवस्था को प्रारंभ स्कूल अवस्था कहा है, क्योंकि इस अवस्था में बालक स्कूल में औपचारिक शिक्षा के लिए जाना प्रारंभ कर देता है। उसके मनोवैज्ञानिकों ने इस अवस्था को गिरोह अवस्था कहा है, क्योंकि इस अवस्था में बालक अपने गिरोह या समूह के अन्य सदस्यों द्वारा स्वीकृत किया जाना सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। इस अवस्था में बालक में शारीरिक महत्वपूर्ण शारीरिक विकास, भाषा विकास, सांवेगिक विकास, सामाजिक विकास, मानसिक विकास तथा संज्ञान विकास होते हैं, जिसका ज्ञान होने से शिक्षक आसानी से बालकों का मार्ग निर्देशन कर पाते हैं। उसके बाद यहाँ पे और दिया हुआ कि उत्तर बाल्यावस्था में बालकों की ऊंचाई और औसतन दो से तीन इंच की वार्षिक वृद्धि होती है। ग्यारह वर्ष की लड़की की औसतन ऊंचाई दस से अट्ठावन इंच तथा उसी उम्र के उम्र में लड़के की औसतन ऊंचाई सत्तावन पॉइंट फाइव इंच होती है। इस अवस्था में शारीरिक वजन तीन से पाँच पाउंड तथा औसतन प्रति वर्ष बढ़ता है। बालकों में पेशी ऊतक की अपेक्षा चर्बी उत्तम ऊतक का अधिक विकास होता है। इस अवस्था के अंतर्गत अट्ठाईस बालकों में अट्ठाईस अस्थायी दांत निकल आते हैं और चार अस्थायी दांत किशोरावस्था में निकलते हैं। इसके पियाजे के अनुसार तो पियाजे इस अवस्था में बालक चिंतनपूर्ण के मूर्ख परिचालन की अवस्था में होते हैं, जहाँ इससे पहले सीखे गए प्र संप्रत्यय को अधिक मजबूत, स्पष्ट एवं मूर्त बनाने का प्रयास करता है। उसके बाद तरुणावस्था या प्राक किशोरावस्था, लड़कियों में यह अवस्था ग्यारह वर्ष की ग्यारह वर्ष की तथा लड़कों में यह अवस्था बारह से सोलह वर्ष की होती है। इस अवस्था में बालकों का शारीरिक एवं वयस्क में शरीर का रूप ले लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे प्रारंभिक किशोरावस्था तो इस अव, यह अवस्था तेरह से चौदह वर्ष की प्रारंभ होकर सत्रह वर्ष तक की होती है। इस अवस्था में शारीरिक विकास तथा मानसिक विकास बालकों के अधिकतम होते हैं और उनमें विवेक तथा उचित अनुचित का ख्याल अधिक नहीं रहता। उसके परवर्ती किशोरावस्था तो लेटर एडोलेसेंस तो यहाँ पे यह अवस्था तेरह से चौदह वर्ष की से प्रारंभ होकर सत्रह वर्ष तक की होती है। इस अवस्था में शारीरिक विकास, मानसिक विकास बालकों में अधिगम होता है और इसमें विवेक तथा उचित अनुचित का ख्याल अधिक नहीं रहता। इसके <coughs> परिवर्ती किशोरावस्था, यह अवस्था सत्रह से उन्नीस बीस वर्ष तक की होती है। इस अवस्था में बालक पूर्ण रूपेण शारीरिक तथा मानसिक रूप से स्वतंत्र हो जाते हैं और अपने भविष्य के बारे में तरह तरह की योजनाएँ बनाना शुरू कर देते हैं। बालक तथा बालिकाओं के विपरीत लिंग के व्यक्तियों के प्रति अभिरुचि अधिक हो जाती है। उसके बाद प्रारंभिक वयस्क, तो यह अवस्था इक्कीस से चालीस वर्ष तक की होती है। इस अवस्था में व्यक्ति शादी कर अपना घर परिवार बसाता है। तो प्रारंभिक वयस्क तो इक्कीस से चालीस बसाता और किसी व्यवस्था में लग जाता है, व्यवसाय में मतलब लग जाता है तथा अपने आत्म विकास को मजबूत कर आगे बढ़ाता है। तो नेक्स्ट पेज पे आएंगे। तो बने रहिए MY INDIA channel के साथ और चैनल ना सब्सक्राइब किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और निश्चित ही यहाँ से आपको कुछ ना कुछ लाभ जरूर होगा। तो मध्यावस्था, तो यह अवस्था चालीस से साठ वर्ष तक की होती है। एग्जाम में दे देगा कि मध्यावस्था कब से कब होती है, अगर आएगा तो चालीस से साठ मार देंगे, नहीं तो फिर कोई बात नहीं, तो, तो आपके लिए है ही नहीं ये पेपर। तो यहाँ पे कहेंगे बहुत कठिन आ गया, तो कुछ है नहीं। तो यह अवस्था चालीस से साठ वर्ष की होती है। इसमें व्यक्ति द्वारा पूर्व प्राप्ति, उपलब्धि तथा आकांक्षाओं को बहुत सुदृढ़ किया जाता है। बुढ़ापा या सठियावस्था, तो बुढ़ापा या सठियावस्था बोलते हैं। तो यह अवस्था साठ वर्ष से मृत्यु तक की होती है। इस अवस्था में शारीरिक तथा मानसिक शक्ति धीरे धीरे क्षीण हो जाती है और शारीरिक कार्यों में व्यक्ति का लगाव कम होता चला जाता है। इसके विकासात्मक पाठ एवं शिक्षा, तो यहाँ पे हे बी ग हस्ट के अनुसार विकासात्मक पाठ वह पाठ है जो व्यक्ति को जिंदगी में किसी खास अवधि से या अवधि के बारे से संबंधित होती है तथा जिसकी सफलता उपलब्धि से व्यक्ति में खुश होती है और परिवर्ती कार्यों को करने में उसे आनंद आता है, परंतु असफल होने से व्यक्ति को दुखी होती है, समाज में तिरस्कार मिलता है और परवर्ती कार्यों को करने में उसे कठिनाइयाँ भी होती है। उसके बाद विकासात्मक पाठ के द्वारा निम्नलिखित तीन तरह की पूर्ति होती है। तो पहला जो है तो विकासात्मक पाठ से शिक्षक द्वारा अभिभावकों को यह जानने की सुविधा होती है कि एक खास उम्र पर बालक क्या सीखते हैं और क्या नहीं। उसके बाद विकासात्मक पाठ बालकों को उन व्यवहारों को सीखने में एक प्रेरणा का काम करता है जिससे मानसिक समूह उसे सीखने के लिए उम्मीद करते हैं। उसके बाद विकासात्मक पाठ शिक्षकों तथा माता पिता को यह बताता है कि अपने बच्चों के निकट भविष्य तथा सुदूर भविष्य में क्या उम्मीद करना चाहिए कि चाहिए। अतः तो बने रहिए MY INDIA channel के साथ। MY INDIA channel आपके साथ लगाना, कुछ करना नहीं, चैनल को सब्सक्राइब करें, दो बार तीन बार देख लीजिएगा। अतः विकासात्मक पाठ शिक्षकों तथा अभिभावकों को अपने बच्चों को इसी ढंग से तैयार करने की प्रेरणा देते हैं ताकि वे भविष्य की नई चुनौतियों का सामना कर सके। उसके हेबिंगहर्स्ट ने बाल्यावस्था, किशोरावस्था तथा प्रारंभिक वयस्कावस्था के निम्नलिखित विकासात्मक पाठ तैयार किए हैं। तो ये प्रारंभिक बाल्यावस्था के लिए विकासात्मक पाठ, तो development task for early childhood, तो जीरो से छः वर्ष तक की ये अवस्था जिसमें से मतलब इसका जो लक्षण है उसको हम बता रहे हैं। तो चलना सीखना, ठोस आहार लेना, बोलना सीखना, मलमूत्र त्याग करना, यौन अंतरों को तथा यौनशीलता को सीखना, उसके शारीरिक संतुलन बनाए रखना सीखना, उसके सामाजिक एवं भौतिक वास्तविकता में सक सरलतम संप्रत्यय को सीखना, उसके बाद अपने आपको माता भाई बहनों तथा अन्य लोगों के साथ साथ सांवेगिक रूप से संबंधित करना सीखना। उसके बाद और नेक्स्ट पेज पे आएंगे तो बने रहिए MY INDIA channel के साथ, कुछ करना नहीं, वीडियो को दो बार तीन बार रिकॉल करके देख लीजिएगा और निश्चित ही यहाँ से सब बाल विकास का जो भी आता है सब हो जाएगा। इसके बाद सही तथा गलत के बीच विभेद करना सीखना, अपने में एक विवेक विकसित करना। उसके बाद उत्तर बाल्यावस्था के लिए विकासात्मक पाठ, तो यहाँ पे छः से बारह वर्ष, तो साधारण खेलों के लिए आवश्यक शारीरिक कौशल को सीखना, अपने आप के प्रति एक हितकर मनोवृत्ति विकसित करना। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है अपने ही उम्र के साथियों के साथ मिलजुल कर सीखना, उपयुक्त पुरुषोचित तथा स्त्रियोचित यौन भूमिकाओं को सीखना, पढ़ना सीखना तथा गिनती करने से संबंधित मौलिक कौशल विकसित करना। उसके दिन प्रतिदिन की सुचारू जिंदगी के लिए आवश्यक संप्रत्यों को सीखना, उसके नैतिक मूल्य तथा विवेक को सीखना, उसके व्यक्तिगत स्वतंत्रता प्राप्त करने की कोशिश करना, उसके सामाजिक समूहों तथा संस्थानों के प्रति मनोवृत्ति विकसित करना। उसके बाद यहाँ पे किशोरावस्था के लिए विकासात्मक पाठ, तो तेरह से उन्नीस से बीस वर्ष तक के दो दोनों यौनों की समान उम्र के साथियों के साथ नया एवं परिवार परिपक्व संबंध कायम रखना, उसके उचित पुरुषोचित एवं स्त्रियोचित भूमिका सीखना, उसके माता पिता तथा अन्य वयस्कों से हटकर एक सांवेगिक स्वतंत्रता कायम करना, इसको किसी व्यवसाय का चयन करना तथा उसके लिए अपने आप को तैयार करना। इसके जीवन के प्रतिभाव प्रतियोगिताओं के लिए आवश्यक संप्रत्यय तथा बौद्धिक कौशल को सीखना। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ कि पारिवारिक जीवन तथा शादी के लिए अपने आप को तैयार करना, इसके सामाजिक रूप से उत्तरदायित्व व्यवहार का निर्धारण करना तथा उसके प्राप्ति प्राप्त कर करने की भरपूर कोशिश करना, उसके बाद आर्थिक स्वतंत्रता की प्राप्ति की ओर अग्रसर होना, उसके बाद प्रारंभिक वयस्का वयस्कावस्था, तो यहाँ पे प्रारंभिक वयस्क का के लिए विकासात्मक पाठ, तो इक्कीस से चालीस वर्ष अपने जीवन साथी चुनना, तो यहाँ पे जो कि दिया हुआ है, तो यहाँ पे शादी करके ए, ए, अपने जीवन साथी के साथ रहना सीखना। उसके बाद तो बने रहिए और कुछ करना नहीं है, नेक्स्ट पेज पे है ये, और कुछ करना नहीं है, धीरे धीरे सब खत्म होगा। और यहाँ पे एक पारिवारिक ज़िंदगी प्रारंभ करना, बाल बच्चों तथा पालन पोषण सीखना, घर परिवार को ठीक ढंग से चलाना सीखना, किसी व्यवसाय में लग जाना, उसको नागरिक उत्तरदायित्व ग्रहण करना, एक अनुकूलन सामाजिक समूह तैयार करना। उसके बाद क्रियात्मक विकास, तो क्रियात्मक विकास से तात्पर्य बालकों के उन सभी मांसपेशियों तथा तंत्रिकाओं के समन्वित कार्य द्वारा अपने शारीरिक क्रियाओं पर पूर्ण नियंत्रण प्राप्त करने से। उसके बाद हर लाख, तो हर लाख के अनुसार मांसपेशी तंत्रिकाओं तथा तंत्रिका केंद्रों की समन्वित क्रियाओं द्वारा शारीरिक गति पर नियंत्रण प्राप्त करना क्रियात्मक विकास कहलाता है। जैसे जिस शिशु के हाथ तथा पैर की मांसपेशियों तथा तंत्रिकाएं विकसित रहती है और उन दोनों के बीच ठीक ढंग से समन्वय होता है, उन शिशु में हाथ पैर के सहारे चलना तथा सिर्फ पैर के सहारे चलने की प्रक्रिया अधिक तेजी से होती है। क्रियात्मक विकास के सिद्धांत, तो क्रियात्मक विकास के सिद्धांत को भी हम जानेंगे। तो क्रियात्मक प्रिंसिपल ऑफ मोटर डेवलपमेंट, तो यहाँ पे क्रियात्मक विकास मांसपेशियों तथा तंत्रिकाओं की परिपक्वता पर निर्भर करता है। जन्म के समय शिशुओं में निचली तंत्रिका केंद्र जो मेरुदंड में अवस्थित होती है, ऊपरी तंत्रिका केंद्र अपर जो कि होता है, तो यहाँ पे नेरवे सेंटर, तो अपर नेरवे सेंटर, तो जो मान मस्तिष्क में अवस्थित होती है की अपेक्षा अधिक विकसित होती है। मेरुदंड द्वारा मूलतः सहज क्रियाओं का नियंत्रण होता है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है कि जन्म के समय समय बच्चे में ही बालकों में सहज क्रिया का होना पाया जाता है। एक साल की उम्र में बालकों में मस्तिष्क का कुछ भाग जैसे लघु मस्तिष्क तथा बृहद मस्तिष्क का विकास हो जाता है, जिसके फलस्वरूप बालक ऐच्छिक क्रियाएँ करना प्रारंभ कर देते हैं। लघु मस्तिष्क के के विकास होने से शिशु के क्रियात्मक व्यवहार जैसे चलना, पकड़ना इत्यादि अधिक संतुलित दिखते हैं। उसके पाँच वर्ष की अवस्था में जो में हो जाने पर लघु मस्तिष्क परिपक्व हो जाता है और बच्चे के क्रियात्मक व्यवहार पूर्णतः संतुलित हो जाते हैं। तो नेक्स्ट पेज पे आएँगे और चैनल को ना सब्सक्राइब किया हो तो MY INDIA channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। निश्चित ही आपको यहाँ से कुछ ना कुछ फायदा जरूर हो। तो यहाँ पे क्रियात्मक विकास मांसपेशियों की परिपक्वता पर भी निर्भर करता है। मांसपेशियाँ मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है, एक धारीदार पेशियाँ तथा अधारीदार पेशियाँ। तो धारीदार पेशियों का संबंध क्रियात्मक व्यवहार से सीधा है और उन इसके द्वारा सभी ऐच्छिक क्रियाएँ नियंत्रित होती है। ऐसी मांसपेशियों का विकास बाल्यावस्था में धीरे धीरे होता है, अतः बालकों में ऐच्छिक क्रियाओं का विकास धीरे धीरे हो होता है। इसके बाद क्रिया की क्रियात्मक निपुणता को तब तक नहीं सीखा जा नहीं सीखा जा सकता जब तक बालक पूर्ण रूपेण उसी उसे करने में के लिए परिपक्व न हो जाए। बालकों को किसी प्रकार का क्रियान्वयन निपुणता तब तक नहीं सिखाई जा सकती जब तक उसका परिपक्वन पूर्ण न हो गया हो। परिपक्वन के अभाव में दिया गया परीक्षण जो कि यहाँ पे दिया हुआ है, तो उसको भी हम जानेंगे कि दिया गया परीक्षण तथा खुद बालकों द्वारा किए गए प्रयास में कुछ क्षणिक लाभ हो हो भी सकता है, परंतु अस्थायी लाभ नहीं हो सकता। इसके क्रियात्मक विकास के एक पूर्वानुमेय पैटर्न होता है। तो क्रियात्मक विकास एक निश्चित क्रम के अनुसार सभी बालकों में होता है, अतः यह पूर्वानुमेय होता है। बालकों में क्रियात्मक विकास दो प्रकार के क्रम द्वारा होता है, एक मस्तिष्काधोमुखी क्रम, एक निकट से दूर विकास क्रम। तो मस्तिष्काधोमुखी यह विकास सिर से पैर की ओर होता है, इसके निकट से दूर का विकास क्रम के अनुसार बालकों में शरीर उन अंगों का विकास पहले होता है जो शरीर के केंद्र में होता है। तो यहाँ पे बने रहिए, थोड़ा सा ए, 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 हाँ थोड़ा सा सेट कर लें, उसके बाद बने रहिए। तो जो केंद्र से होता है और शरीर से छोर पर आने वाले अंगों का विकास बाद में होता है। इसके निकट दूर विकास क्रम के अनुसार बालकों में पेट, छाती व जांघ में क्रियात्मक विकास का पहले तथा घुटना हाथ की अंगुलियों, पैर की अंगुलियों आदि में विकास बाद में होता है। इसके क्रियात्मक विकास के लिए मानक बनाना संभव। शिशु के विकास प्रकार की क्रियात्मक विकास के लिए मनोवैज्ञानिकों द्वारा एक मानक तैयार किया गया। इस विकास द्वारा यह पता चलता है कि किस उम्र के शिशु द्वारा किस तरह का क्रियात्मक व्यवहार किया जाता है। इससे माता पिता तथा शिक्षक दोनों को ही एक प्रकार का मार्गदर्शन प्राप्त होता है और वे किस विशेष उम्र के बालकों से न तो ज़्यादा और न ही कम उम्मीद करते हैं। इसके बाद क्रियात्मक विकास में व्यक्तित्व विभिन्नता होती है। तो बने रहिए MY INDIA चैनल के साथ, कुछ करना नहीं है, धीरे धीरे सब खत्म हो जाएगा। और नेक्स्ट पेज पे आए तो आज हम थोड़ा खींचेंगे, हमको खींचने दीजिए। उसके बाद क्रियात्मक विकास के क्रम, तो यहाँ पे जन्म के समय, उसके बाद शारीरिक मुद्दा, तो एक महीना हाँ जो कि टुड्डी उठाना, दो महीना धड़ उठाना, उसके बाद तीन महीना खिलौने पकड़ने की कोशिश करना, चार महीना सहारा देना बैठना, उसके पाँचवा महीना गोद में बैठकर खी किसी खिलौने को पकड़ाना, उसके छः महीना ऊँची कुर्सी पर बैठकर झूलते खिलौने को पकड़ना, उसके सात महीना बिना सहारे के स्वयं बैठना, उसके आठ महीना सहारा देने पर खड़ा होना, उसके बाद नौ महीना फर्नीचर पकड़ कर खड़ा होना, उसके बाद दस महीना रेंगना, ग्यारहवें महीने सहारा देकर चलना, उसके बाद तो थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है कि कंप्यूटर स्क्रीन, क्योंकि थोड़ा सा वो बाद में वीडियो और जैसा साउंड ऐड करने में, तो इसीलिए थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। तो ग्यारह महीने सहारा दे कर चलना, उसके बारह महीने तो फर्नीचर या किसी चीज़ को पकड़ कर चलना, उसके तेरह महीना सीढ़ी चढ़ना, चौदह महीना स्वयं खड़े होकर जाना, उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ कि पंद्रह महीना स्वयं चलना। तो उसके बाद मानसिक विकास, तो मानसिक विकास तात्पर्य मानसिक क्षमताओं के विकास से होता है। यह मानसिक क्षमता में चिंतन करने की क्षमता, तर्क करने की क्षमता, याद रखने की क्षमता, सही सही प्रत्यात्मक विभेद करने की क्षमता इत्यादि सम्मिलित होते हैं। इसके जेम्स ड्रेवर के अनुसार व्यक्ति के जन्म से परिपक्व तक की मानसिक क्षमताओं का मानसिक कार्यों के उत्तरोत्तर प्रकट एवं संगठन की प्रक्रियाओं को मानसिक विकास कहा जाता है। उसके बाद मानसिक विकास की विशेषताएँ, तो मानसिक विकास की जो जो विशेषताएँ हैं तो उसको भी हम जानेंगे कि मानसिक विकास शिशुओं की आयु के साथ बढ़ता है। आवश्यक एवं अभिरुचियों का विस्तार, नवीन विषय विचारों एवं चिंतन का समय का ज्ञान, उसके अपनी इच्छाओं एवं मनोवृत्ति की अभिव्यक्ति, के योजना बनाने की क्षमता, इसके गत अनुभवों का लाभ उठाने की क्षमता, इसके मानसिक विकास में एक क्रमबद्धता होती ही है।
तो बने रहिए MY INDIA channel के साथ। MY INDIA channel आपके साथ लगा हुआ है, कुछ करना नहीं, वीडियो को देख लीजिएगा और आपको सब चीज़ें कंठस्थ हो जाएंगी। तो यहाँ पे और थोड़ा सा बस ज़्यादा नहीं है और थोड़ा सा पूरा आज हम ख़त्म कर देंगे ताकि नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट वीडियो डाला जाए। इसके मानसिक विकास की अवस्था तो मनोवैज्ञानिकों के अनुसार कुछ मुख्य रूप से मानसिक विकास तीन अवस्थाएं होती है। तो एक प्रतिवर्त या सहज क्रियाओं की अवस्था, तो जन्म से, से के समय से दस दस ग्यारह वर्ष की आयु तक शिशुओं में सहज क्रियाओं की प्रधानता होती है। उसमें चूसना, निगलना, कंडरा परिवर्त, घुटना या जानु परिवर्तन, इसके बेविंस प्रतिक्षेप इत्यादि प्रधान। उसके बाद एक वर्ष की उम्र में उम्र हो जाने पर उसमें कुछ परिवर्त पारतली परिवर्तन तथा करतल परिवर्तन अपने आप समाप्त हो जाता है। इस समय तक मस्तिष्क का कुछ भाग जैसे लघु मस्तिष्क तथा बृहद मस्तिष्क का विकास हो जाना, इसके फलस्वरूप बालक कुछ ऐच्छिक क्रियाएं करना आरंभ कर देता है। इस अवस्था इस प्रकार तेरह से चौदह वर्ष की उम्र तक बालक प्रतिवर्ष प्राणी से चिंतनशील या परावर्ती प्राणी हो जाता है। तो इसके बाद इच्छित या ऐच्छिक क्रियाओं की अवस्था, तो इसको भी हम जाने। मानसिक विकास की यह दूसरी अवस्था होती है जो सत्रह से अट्ठारह महीने तक की उम्र से प्रारंभ हो जाती है। तो एग्जाम में दे देगा कि सत्रह से अट्ठारह वर्ष की उम्र जो कि कौन सी अवस्था, तो इच्छित या या ऐच्छिक क्रियाओं की अवस्था। तो मानसिक विकास की यह दूसरी अवस्था होती है। तो दे देगा कि मानसिक विकास की दूसरी अवस्था कौन सी होती है, तो आएगा तो करिएगा, नहीं तो वही चले जाइएगा। और MY INDIA channel पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, निश्चित यहाँ से आपको लाभ मिले। तो जो अट्ठारह वर्ष महीने की प्रारंभ से होती है, इस अवस्था में बालकों का बृहद मस्तिष्क अधिक परिपक्व हो जाता है। फलस्वरूप बालकों में भाषा का विकास हो जाता है और वे तरह तरह की ऐच्छिक क्रियाएं करने लगते हैं। उसके बाद उद्देश्य कार्य कर उद्देश्यपूर्ण कार्य करने की अवस्था, तो यह अवस्था दो से वर्ष की आयु से आरंभ की जाती। इस अवस्था में बालक उद्देश्यपूर्ण कार्य जैसे क्रिया, खिलौना को पकड़ना, खेलने के लिए कलम पकड़ने, दौड़ने आदि का कार्य प्रारंभ कर देते हैं। इसके मानसिक विकास की यह अंतिम अवस्था मानी गई है। आने वाले वर्षों में बालक में अन्य तरह तरह के मानसिक क्षमताओं का विकास हो जाता है। उसके शैशवावस्था तथा बचपनावस्था मानसिक विकास, तो यहाँ पे जन्म से दो वर्ष की अवधि में होने वाले मानसिक विकास के प्रमुख तत्व निम्नलिखित यहाँ पे सम संवेदन की क्षमता का विकास, तो यहाँ पे शिशुओं के विभिन्न प्रकार में संवेदन क्षमता का विकास होता है, जैसे दृष्टि संवेदन, श्रवण संवेदन, उसके बाद घ्राण संवेदन, उसके स्वाद संवेदन तथा त्वक संवेदन इत्यादि। तो उसके बाद शिशु उम्र, तो यहाँ पे शिशु उम्र, उसके संवेदना तो तीन चार महीने, तो यहाँ पे दृष्टि संवेदन, दृष्टि प्रत्यक्षरण, उसके बाद पाँच से छः महीना श्रवण संवेदन, आठ से नौ महीने ध्वनि के आधार पर माता पिता की पहचान। तो बने रहिए MY INDIA channel के साथ। MY INDIA channel पे कुछ करना नहीं है, बस यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको एक घंटी दिख रही है, उसको घंटी को बजा के और पूरी वीडियो को दो बार तीन बार देख जाइएगा। तो घंटी बजाना न जानते हो तो आज आप सीख लीजिए और यहाँ से घंटी घनघना दीजिए। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब। तो समझ का विकास, नवजात शिशु पहले उद्दीपन का अर्थ नहीं समझता, जैसे जैसे उम्र बढ़ता है तथा मानसिक विकास होता जाता है उसे समझ की शक्ति का विकास होता है। तो सबसे पहले शिशु अपनी माता को पहचानता है, तब पिता तथा परिवार के अन्य सदस्यों को। प्रारंभ में शिशु उन उद्दीपन वस्तुओं एवं व्यक्तियों के प्रति अनुक्रिया करता है जिससे तत्वों में काफ़ी समानता होती है। बारह वर्ष के उम्र हो जाने पर बालक उद्दीपनों एवं व्यक्तियों में विभेद करना पूर्णतः सीख लेते हैं। इसके बाद दिया हुआ कि द्विक का स्थान संप्रत्यय, नवजात शिशुओं में द्विक स्थान संप्रत्यय अविकसित होते, अर्थात एक नवजात शिशु यह नहीं समझ पाता कि, कि कोई वस्तु किस दिशा में है और कितनी दूरी पर है। तेरहवें महीने से अधिक शिशु उन वस्तुओं को छूने की कोशिश यहाँ पे दिया कोशिश नहीं करते जो उन्हें बीस इंच से अधिक दूरी पर होते हैं, परंतु जब वस्तु बीस इंच से अधिक दूरी पर होते हैं तब तक उसे छूने या पकड़ने की कोशिश करता है। अतः इससे यह सिद्ध होता है कि यह अवस्था मानसिक विकास हो, होने के साथ साथ शिशुओं के दिग स्थान संप्रत्यय की विकास संप्रत्यय भी विकसित हो जाती है। इसके भार का संप्रत्यय, तो शिशु को भार का ज्ञान ठीक से नहीं होता, वह भार की मात्रा का अंदाज वस्तु के आकार के आधार पर लगाता है। शिशु यह समझता है कि बड़े आकार आकार की सभी वस्तुएं छोटे आकार की सभी वस्तुओं से भारी होती है। उम्र बढ़ने के साथ साथ मानसिक विकास में भी वृद्धि होती है। उसके समय का संप्रत्यय, तो समय शिशुओं के समय का ज्ञान प्रारंभ से कुछ नहीं होता, वह सुबह शाम दोपहर रात नहीं समझता। जब शिशु बाईस तेईस महीने का हो जाता है तब वह सुबह शाम दोपहर का हल्का अर्थ समझने लगता है, और जब वह पूर्ण तो चौबीस महीने का हो जाता है तब उसमें आज कल और परसों का कुछ का भी कुछ कुछ ज्ञान होता है। उसके बाद आत्म संप्रत्यय, तो सेल्फ कॉन्सेप्ट, उसके अपने आप को अपने आप के बारे में जो शिशु का प्रति यहाँ पे दिया प्रतिमा बनता है, उसे आत्मसंप्रत्यय कहा जाता है। शिशुओं में इस अवस्था में पहले शारीरिक आत्मसंप्रत्यय का विकास होता है। दो वर्ष बाद बालकों में मानसिक आत्मसंप्रत्यय विकसित होता है, जिससे एक उसके संवेग चिंतन आत्मस्मृति की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। उसके यौन भूमिका संग्रह सेक्स रोल कॉन्सेप्ट नवजात शिशुओं में यह ज्ञान नहीं होता कि लड़का लड़की की आवाज़, वेशभूषा, व्यवहार में क्या अंतर होता है। दो वर्ष की उम्र में मानसिक विकास में वृद्धि के साथ साथ यह विकसित हो जाता है। तो यहाँ पे इसके बाद सामाजिक संप्रत्यय, तो नवजात शिशुओं में माता पिता की क्रियाओं एवं संवेगों के प्रति अनुक्रिया करने की क्षमता नहीं होती, परंतु वे आठ महीने से वे माता पिता द्वारा दिखाए गए संवेगों के प्रति विशेष नान अभिव्यक्ति अपनी प्रतिक्रिया अर्थात संवेगिक प्रतिक्रियाओं द्वारा व्यक्त करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पेज पे आएंगे, तो बने रहिए, थोड़ा सा और है। इसके बाद परीक्षा उपयोगी तत्व होगा। तो यहाँ पे प्रारंभिक बाल्यावस्था में मानसिक विकास, तो प्रारंभिक बाल्यावस्था दो वर्ष से प्रारंभ होकर छः वर्ष तक चलती है। तो इस अवस्था में बालकों का शारीरिक विकास अधिक तीव्र गति से होता है, बालकों की बौद्धिक क्षमताएं बढ़ जाती है। इसके बाद बालक में वस्तु एवं घटनाओं के बीच संबंध को समझने तथा परखने की क्षमता तीव्र हो जाती है। इस अवस्था में बालक में क्रियात्मक संगठन की क्षमता भी बढ़ जाती है। इस अवस्था में होने वाले मानसिक विकास निम्नलिखित है। तो जो जो है तो अन अन्वेषणात्मक प्रवृत्ति का विकास, तो डेवलपमेंट ऑफ इम्प्लोरेटरी टेंडेंसी। तो इस अवस्था में बालकों के मानसिक विकास के स्तर कुछ स्तर कुछ ऊंचा हो जाते हैं, जाने से उत्सुकता अभिप्रेरणा अधिक प्रबल हो जाता है। फलस्वरूप वह क्या, कहाँ, कैसे एवं क्यों से प्रारंभ होने वाले प्रश्न अधिक पूछते हैं। तो इसके बाद यहाँ पे प्रायः दे यह देखा जाता है कि लड़कों की अपेक्षा लड़कियां ऐसे प्रश्न अधिक करती हैं तथा प्रश्न उच्च आवाज़ आर्थिक स्तर के परिवार के बालक द्वारा निम्न सामाजिक आर्थिक स्तर के परिवार के बालकों की अपेक्षा इस ढंग से अन्वेषणात्मक प्रश्न अधिक पूछे जाते हैं। इसके बाद जीवन मृत्यु के संप्रत्यय तो यहाँ पे जो है तो इस अवस्था में बालकों के जीवन एवं मृत्यु के संप्रत्यय का विकास हो जाता है। बालक सजीव एवं निर्जीव वस्तुओं में अंतर समझने लगता है। इसके द्विक स्थान संप्रत्यय तो द्विक स्थान संप्रत्यय तो इसको भी हम जानेंगे। तो कॉन्सेप्ट ऑफ़ इस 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 स्पेस तो इस चार वर्ष की अवस्था में बालकों में छोटी दूरी का सही सही प्रत्यक्षण करने की क्षमता विकसित हो जाती है, परंतु लंबी दूरी का सही ही रूप से प्रत्यक्षण छः वर्ष के बाद ही संभव हो पाता है। इसके बाद चौथा दिया हुआ है चिंतन तो चिंतन एवं तर्क तो इस अवस्था में बालकों में चिंतन एवं तर्क का विकास होता है। इस अवस्था में बालकों का मानसिक विकास इस स्तर तक होता है कि वह जोड़ घटाव गुणा भाग इत्यादि जैसे प्रक्रियाएँ करता है, परंतु इन परंतु इन सब के पीछे छिपे नियमों को वह नहीं समझ पाता, अर्थात चिंतन तर्क संगत नहीं होता है। उसके बाद उत्तर बाल्यावस्था में मानसिक विकास तो उत्तर बाल्यावस्था में जो मानसिक विकास होते हैं तो उसको भी हम जानेंगे। तो यहाँ पे दिया हुआ कि उत्तर बाल्यावस्था उत्तर बाल्यावस्था की अवस्था छः से बारह तेरह वर्ष की होती। इस अवस्था में बालकों को अपने साथियों का एक समूह होता है, उसका सामाजिक विकास अधिक मज़बूत हो जाता है, जिससे उसका मानसिक विकास की विकास भी अत्यधिक प्रभावित होता है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है कि इस अवस्था में बालक में ठोस एवं संक्रिया चिंतन एवं मुद्रा संबंधी संप्रत्यय इत्यादि का विकास होता है। तो नेक्स्ट पेज पे आएँगे और चैनल को ना सब्सक्राइब की हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उससे प्रॉपर आप ही को फ़ायदा होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा मैनेज कीजिएगा मैनेज कीजिएगा। तो थोड़ा सा आगे पीछे हो गया तो एक सौ पंद्रह के बाद एक सौ सोलह नंबर का शायद कट गया है। इसके बाद एक सौ अट्ठारह है, इसके बाद एक सौ सोलह देखिए कट गया है तो थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा, उसको बाद में डाल देंगे। तो जो है तो उत्तर बाल्यावस्था तो यहाँ पे एक सौ अट्ठारह उत्तर बाल्यावस्था में बालकों में होने वाले मानसिक विकास की विशेषताओं में ठोस एवं संक्रियात्मक चिंतन, जीवन मृत्यु का संप्रत्यय, मृत्यु के बाद जीवन का संप्रत्यय, उसके मुद्रा संबंधी संप्रत्यय का विकास आदि महत्वपूर्ण है। उसके बाद किशोरावस्था में होने वाले मानसिक विकास की विशेषताओं में चिंतन में औपचारिक संकीर्ण एकाग्रचित्तता तथ्यों के सामान्यीकरण की क्षमता, उसके दूसरों के साथ साथ संचार करने की क्षमता, उसके समझ एवं पकड़ की क्षमता में वृद्धि, इसके स्मृति शक्ति का विकास, उसके नैतिक संप्रत्यों की समझ, समस्याओं का अमूर्त संकेतों द्वारा समाधान करने की क्षमता तथा दूसरी दुनिया के प्रमुख व्यक्तियों एवं परिस्थितियों के साथ तादात्म्य करने की क्षमता आदि प्रधान है। इसके दूरगामी विकास का नियम शारीरिक विकास का एक प्रमुख नियम है। बाल्यावस्था में बच्चों का शारीरिक विकास अत्यंत तीव्र गति से होता है। डॉक्टर एस जटोला ने बारह से सोलह वर्ष के बच्चों के लिए हिंदी साधारण मानसिक योग्यता परीक्षण प्रतिपादित किया। तो बने रहिए और जल्दी हम यहाँ पे पूरा खत्म करेंगे। तो 116 नंबर के पेज को अब हम डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा। तो 116 इस अवस्था में बालक स्पष्ट रूप से फीट वर्ग मील की किलोमीटर का अर्थ समझने लगता है। नौ से दस वर्ष की उम्र में बालक एक हज़ार तक की संख्या का अर्थ समझने लगता है। दिन, रात, मास, वर्ष समझने की भी क्षमता विकसित हो जाती है। बारह तेरह वर्ष की उम्र में बालकों में योजना बनाकर काम करने की प्रवृत्ति विकसित हो जाती है। इसके बाद किशोरावस्था में मानसिक विकास तो यहाँ पे जो कि दिया हुआ है तो मेंटल डेवलपमेंट ड्यूरिंग एडोलेसेंस तो एडोलेसेंस तो किशोरावस्था तेरह वर्ष से प्रारंभ होकर उन्नीस बीस वर्ष तक चलती। इस अवस्था में लड़कों एवं लड़कियों की मानसिक क्षमताओं का विकास अधिक अधिकतम बिंदु पर होता है। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार इस सिद्धांत में अंतर तथा लड़के लड़कियों के मानसिक विकास अधिगम विकास अधिकतम हो जाता है और जीवन के बाद के वर्षों में इस मानसिक क्षमता का मात्रा सुदृढ़ीकरण होता है। उसके बाद यहाँ पे इस अवस्था में किशोर तथा किशोरियों में अभिरुचि अधिक विस्तृत हो जाती है। इस अवस्था में सामाजिक अभिरुचियाँ तथा शैक्षिक अभिरुचियों का महत्व दृष्टि के शिक्षा के दृष्टिकोण से अत्यधिक महत्वपूर्ण है। इसके किशोरावस्था में होने वाले मानसिक विकास निम्नलिखित है। तो ये जो है तो उसको भी हम जानेंगे। तो चिंतन में औपचारिक क्रियाएँ, तो इस अवस्था में किशोरावस्था का चिंतन अत्यधिक क्रमबद्ध होता है और सभी तरह की औपचारिक संक्रियाओं की मदद से विभिन्न तरह के विश्लेषण करने में सक्षम होते हैं। इस अवस्था में बालक किसी समस्या के समाधान में अपनी चिंतन प्रक्रिया को इतना तार्किक एवं क्रमबद्ध बना कर रखते हैं कि उन्हें किसी तरह की समस्या का समाधान करने में कम से कम कठिनाई होती है। इसके एकाग्र एकाग्रचित्तता तो इस अवस्था में किशोरों का मानसिक विकास इस स्तर का हो जाता है कि उसमें एकाग्रचित होने की की क्षमता बढ़ जाती है। इसके तथ्यों को सामान्यीकरण की क्षमता तो किशोरावस्था में किशोरों में अमूर्त ढंग से सामान्यीकरण करने की क्षमता होती है। इसके बाद यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा सा और आगे आएँगे तो इसके बाद दिया हुआ है कि दूसरों के साथ संचार करने की क्षमता में वृद्धि, उसके बाद समझ एवं पकड़ने की क्षमता में वृद्धि, इसका निर्णय करने की क्षमता में वृद्धि, स्मृति शक्ति का उसके नैतिक संप्रत्ययों की क्षमता। तो और नेक्स्ट पेज पे आएँगे तो थोड़ा सा मैंने कर लीजिएगा ये। इसके बाद समस्या के अमूर्त संकेतों द्वारा समाधानों की क्षमता, उसके बाहरी दुनिया के प्रमुख व्यक्तित्व एवं परिस्थितियों के साथ तादात्म्य, उसके परीक्षा उपयोगी तथ्य जो है उसको भी हम जानेंगे। तो शारीरिक विकास से तात्पर्य बालकों के उन की उम्र के अनुसार शारीरिक आकार, शारीरिक अनुपात, हड्डियों, मांसपेशियों, दांत तथा तंत्रिका तंत्र के समुचित विकास से होता है। प्रारंभिक बाल्यावस्था में कुछ बालकों का शारीरिक गठन मोटा होता है, वे एंडोमार्फिन कहलाते हैं। कुछ का शारीरिक गठन हट्टा कट्टा होता है, वे मेसोमार्फिन गठन के होते हैं। कुछ का शारीरिक गठन दुबला पतला होता है, वे एक्टोमार्फिक गठन के होते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्रियात्मक क्रियात्मक विकास से तात्पर्य बालकों में उसकी मांसपेशियों तथा तंत्रिकाओं के समुचित कार्य द्वारा अपनी शारीरिक क्रियाओं पर पूर्ण नियंत्रण प्राप्त करने से होता है। उसके बाद बालकों के क्रियात्मक विकास में के प्रयोगात्मक अध्ययनों से प्राप्त निष्कर्ष के आधार पर क्रियात्मक विकास मूलतः मस्तिष्काधोमुखी विकास क्रम के अनुसार अर्थात सिर से पैरों की दिशा में पाया गया है। उसके बाद यहाँ पे मानसिक विकास से तात्पर्य व्यक्ति के जन्म से परिपक्वता तक की मानसिक क्षमताओं एवं मानसिक कार्यों के उत्तरोत्तर प्रकट एवं संगठन की प्रक्रिया से होता है। इसके मनोवैज्ञानिकों ने मानसिक विकास की तीन अवस्थाओं का वर्णन किया है। तो प्रतिवर्त या सहज क्रियाओं की अवस्था, इच्छित या ऐच्छिक क्रियाओं की अवस्था तो तथा उद्देश्य कार्यों कार्य करने की अवस्था।
इसके बाद ज़िंदगी के पाँच साल में बालकों के शारीरिक विकास में की कई विशेषताएँ हैं, जिसमें संवेदन की क्षमता का विकास, समाज का विकास, द्विक स्थान संप्रत्यय, भार का संप्रत्यय, समय का संप्रत्यय तथा आत्म प्रत्यय, यौन भूमिका संप्रत्यय, सामाजिक संप्रत्यय इत्यादि महत्वपूर्ण। उसके प्रारंभिक बाल्यावस्था तो ईयरली चाइल्डहुड के बालकों में होने वाली मानसिक विकास की प्रमुख विशेषताओं में अन्वेषणात्मक प्रवृत्ति का विकास, जीवन मृत्यु का संप्रत्यय, इसके बाद द्विक संप्रत्यय, चिंतन एवं तर्क इत्यादि प्रमुख हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्रॉपर फ़ायदा आप ही को होगा। और नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट वीडियो को डालेंगे। और हम आपसे यही आशा करते हैं कि पूरा वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा और पूरी वीडियो को अगर अच्छा लगा तो अंत में यही कहेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और निश्चित ही इससे यहाँ से आपको कुछ न कुछ सीखने को मिले और निश्चित ही आप अपने उद्देश्य के प्रति लगे रहेंगे और धीरे धीरे हम आपके उद्देश्य में जो आपके सपने हैं धीरे धीरे हम यहाँ इस चैनल से आपको निश्चित ही पूरे हो जाएँगे। और यही अंत में कहेंगे कि थोड़ा थोड़ा करके डेली वाइज डेली वीडियो देखते रहिए, क्योंकि डेली वाइज डेली वीडियो देखने से आप ही को फ़ायदा होगा और आपका निश्चित ही ctet हो, super tet हो और या तो पी सी एस हो, चाहे उसके बाद यू पी एस सी हो, उसके बाद नेट जे आर एफ हो या तो क्लास वाइज जो वीडियो होते हैं उसको भी हम डाल देंगे। तो thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। भगवान करे आपका दिन शुभमय हो और जिस उद्देश्य के लिए आप लगे हैं आपका उद्देश्य वो पूरा हो। तो इसी के साथ हम अपने वाणी को विराम देंगे। जय हिंद, जय भारत।